नमस्कार दोस्तों, संसार में हर इंसान का परिवर्तन निश्चित है। किसी का हृदय परिवर्तन होगा तो किसी का समय। नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel KB Rashifal में। आज हम बात करने जा रहे हैं कुंभ राशि वालों की। कुंभ राशि वालों का 27 अप्रैल दिन शनिवार कैसा रहने वाला है, उन्हें आने वाले समय में किन किन चीज़ों से सावधान रहना होगा और कुंभ राशि वालों को आने वाले समय में वो कौन कौन सी खुशखबरियां मिलने वाली है। तो दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कुंभ राशि वालों का पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, उनका बिजनेस व्यापार कैसा चलेगा, उनका प्रेम संबंध कैसा रहेगा और साथ ही साथ उनका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में आज का संपूर्ण राशिफल बताएंगे। अगर दोस्तों आपकी भी कुंभ राशि है तो इस वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों आज शनिवार है, शनिदेव महाराज का दिन है। दोस्तों कमेंट में जय शनिदेव महाराज जरूर लिखना। दोस्तों वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सिलेक्ट करें। अब बात करते हैं दोस्तों आज के पंचांग की। आज का पंचांग है 27 अप्रैल 2024 दिन शनिवार। आज की तिथि है तृतीया। आज का नक्षत्र है ज्येष्ठा नक्षत्र। पक्ष चल रहा है कृष्ण पक्ष। आज सूर्यदेव उदय होंगे सुबह 5:43 पे। सूर्यदेव अस्त होंगे शाम 6:54 पे। दोस्तों आज का शुभ समय है सुबह 11:05 से दोपहर 12:19 तक रहेगा। अगर दोस्तों कोई शुभ काम करना है तो इसी समय करें, आपके लिए शुभ रहेगा। और साथ ही साथ आज का अशुभ समय है सुबह 6:48 से शाम 7:28 तक। दोस्तों आज आपका लकी नंबर है 3 और लकी कलर है नारंगी और सुनहरा। अब बात करते हैं दोस्तों आज के चाणक्य नीति ज्ञान के बारे में। चाणक्य जी कहते हैं, दूसरों में कमियां खोजने की बजाय अपनी कमियों पर ध्यान दे। जी हाँ दोस्तों, गुजरा हुआ समय लौट कर नहीं आता, इसलिए पुराने समय के बारे में सोच विचार ना करें, भविष्य की चिंता ना करें, क्योंकि अभी वह आया नहीं है। वर्तमान पर ध्यान दें। सफलता तभी मुश्किल लगती है जब हमारी सोच नकारात्मक हो जाती है। सफल होना चाहते हैं तो सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ें। दोस्तों व्यर्थ के कामों में समय बर्बाद ना करें। अपना समय अच्छे कामों में और दूसरों की भलाई खर्च करने में लगाएं तो हर जगह सम्मान मिलेगा। जो लोग योजना बनाते हैं, कड़ी मेहनत करते हैं और असफलता से सीख लेकर आगे बढ़ते हैं, उन्हें सफलता जरूर मिलती है। अब बात करते हैं दोस्तों आज के कुंभ राशि फल के बारे में। कैसा रहेगा आपका आज का दिन, आइए जानते हैं। तो दोस्तों बच्चे की किलकारी संबंधी कोई शुभ सूचना मिलने से घर में खुशनुमा वातावरण रहेगा। कोई सरकारी काम चल रहा है तो किसी महत्वपूर्ण इंसान की मदद से फैसला आपके पक्ष में हो सकता है। इसी बीच किसी धार्मिक स्थल पर जाने का भी प्रोग्राम बनेगा। पारिवारिक गतिविधियों में व्यस्तता की वजह से आपके स्वयं के महत्वपूर्ण काम मध्य में ही अटक सकते हैं। मित्रों के व्यवहार को लेकर किसी प्रकार की चिंता रह सकती है। उनके साथ कुछ समय व्यतीत अवश्य करें तथा उनके समक्ष दोस्ताना व्यवहार रखें। प्रॉपर्टी के बिजनेस संबंधित डील हो सकती है, परंतु पेपर वगैरह ध्यान से चेक करें। दूर दराज की व्यावसायिक पार्टियों के साथ साथ कोई भी और पार्टी ना करें। सरकारी नौकरी पेशा लोगों को स्थान परिवर्तन की खबर मिल सकती है। घर में मेहमानों के आगमन से मस्ती भरा माहौल रहेगा। प्रेम प्रसंगों में ईगो की स्थिति आने ना दे। साथ ही आपको बताएं, जिंदगी की ओर उदास नजरिया रखने से बचें। आप घूमने फिरने और पैसे खर्च करने के मूड में होंगे, लेकिन अगर आपने ऐसा किया तो बाद में आपको पछताना पड़ सकता है। आज का दिन मजे करने के लिहाज से बढ़िया है, इसलिए अपनी पसंदीदा चीजों और काम का लुत्फ उठाएं। संभल कर दोस्तों से बात करें, क्योंकि आज के दिन दोस्ती में दरार पड़ने की आशंका है। अपनी कार्यकुशलता बढ़ाने के लिए नई तकनीकों का सहारा लें। आपकी शैली और काम करने का नया अंदाज उन लोगों में दिलचस्पी पैदा करेगा जो आप पर नज़दीकी से गौर करते हैं। आपको अपने घर के छोटे सदस्यों के साथ वक्त बिताना सीखना चाहिए। अगर आप ऐसा नहीं करते तो आप घर में सद्भाव बना पाने में कामयाब नहीं हो पाएंगे। इसी बीच जीवन साथी की खराब सेहत के चलते आप थोड़ा चिंताग्रस्त हो सकते हैं। साथ ही आपको बताएं, आज आपको आर्थिक रूप से सावधान रहने की जरूरत है। बैंक से लोन लेने से पहले या किसी अन्य योजनाओं को अपनाने से पहले सभी आवश्यक जानकारी को एकत्रित करें। आपकी आर्थिक मजबूती के लिए आपको सभी योजनाएं पहले से ही तैयार करने की जरूरत है, ताकि बाद में कोई समस्या ना हो। फैमिली मेंबर में आज खुशियों का माहौल रहेगा। आज गलतफहमियों को मिटाने के लिए अच्छा दिन है। फैमिली के जिन लोगों से आपकी बनती नहीं, उनसे बात करके आज बीती बातें भूलने की कोशिश करें। अब बात करें दोस्तों आपके लव लाइफ की, आपका प्रेम जीवन कैसा रहेगा आइए जानते। तो दोस्तों, जो लोग प्रेम संबंधों में हैं उन्हें आज अपने दिल की बातों को दबा कर रखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऐसा करने से उनके प्रेमी या प्रेमिका के मन में यह बात उत्पन्न हो सकती है कि आप उनसे प्यार नहीं करते। दोस्तों ध्यान रहे, आज कोई अन्य व्यक्ति आपके प्यार के मध्य में हस्तक्षेप करने की कोशिश कर सकता है, या आप पर निर्भर करता है कि वो कितना सफल होंगे।
अगर आप उनकी बातों को सुनते और प्रभावित होते हैं तो यह आपके प्रेम प्रसंग को नीचे की तरफ ढकेल सकता है। इसके अलग अगर आप बाहरी व्यक्ति की बातों पर ध्यान ना दें तो यह आपके रिश्ते को मजबूत बनाने में मदद कर सकता है। अब बात करें दोस्तों आपके आज के व्यापार और कैरियर की, तो दोस्तों आपके कैरियर में भी आज बहुत अच्छे परिणाम मिल सकते हैं। आज आपकी मेहनत का फल आपको प्राप्त हो सकता है। हालांकि अपने काम पर ध्यान देकर समय का उपयोग करें। आपके अच्छे काम के लिए आज सीनियर्स आपको बधाई दे सकते हैं। यदि आप सरकारी क्षेत्र में काम करते हैं तो आज का दिन आपके लिए शानदार बीत सकता है, लेकिन काम की भारी लगेगी। इसके अलावा आपको उस कार्य को जल्दी समाप्त करने के लिए आदेश भी मिल सकता है। व्यापार से जुड़े जातकों के लिए आज का दिन मुनाफा देने वाला लिख रहा है। ध्यान रहे दोस्तों, व्यापार में आज के दिन किए जाने वाले समझौते लाभदायक साबित हो सकते हैं। वस्त्र उद्योग और खाद्य उद्योग से जुड़े व्यापारियों को आज लाभ प्राप्त हो सकता है। तो दोस्तों ये था आज का कुंभ राशि का राशिफल। रोज की कुंभ राशि देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑल पर सिलेक्ट करें। आपका दिन शुभ हो। नमस्ते दोस्तों, राधे कृष्णा।